नवस्कार साथियों ठंड साथ बिलम से चल रही है और बहुत दीरी गती से ठंड आ रही है लेकिन राजनीती गर में बड़ी तेजी से बढ़ रही है कल ही चार राज्यों के चुनाव नतिज़ा आये है बहुत ही उत्सावर्दक परणाम है यह उनके लिए उत्सावर्दक है जो देश के सामान ने मानवी के कल्यान के लिए कमिटेड है जो देश के उजवल भविश्य के लिए समरपित है विश्य कर सभी समाजों की सभी समूहों की शहर और गाउं की महिलाएं सभी समाज के सभी समूहों के गाउं और शहर के युवां हर समूदाय के समाज के किसान और मेरे देश के गरीब यह चार ऐसी महत्यकून जातिया है जिनका एंपावर्मेंट उनके भविश्य को सुनिशित करने वाली ठोस योजनाएं और लास्ट माइल डिलिवरी इन उसुलों को लेकर के जो चलते हैं उन्हें भरपूर समर्थन मिलता है और जब गुड गवर्नन्स होता है पूर्ण तया जन हीत के लिए समर्पन होता है तो एंटी इंकम्बंसी ये शब्द इर्रेलेमेंट हो जाता है और हम लगातार ये देख रहे हैं कोई उसको प्रो इंकम्बंसी कहें कोई उसे गूड गवर्नन्स कहें कोई उसे ट्रांसफरंसी कहें कोई उसे राष्ट हित की जन हित की ठोस योजनाएं कहें लेकिन ये लगातार अनुभव आ रहा है और इतने उत्तम जनादेश के बाद आज हम समसत के इस नए मंदीर में मिल रहे हैं इस समसत भवन के नए परिशर का उद्गाटन हुआ तब तो एक छोटा सा सत्र था अई तिहांसिक निर्णे हुआ था लेकिन इस बार लंबे समय तक इस सदन में कार करने का आउसर मिलेगा नया सदन है छोटी मुटी अभी भी शायद व्यबस्ताओं में कुछ कमिया महसूस हो सकती है जब लगातार काम चलेगा समसदों और विजिटर्स को भी मिडिया के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको जरा अगर ठीक कर लिया जाए तो अच्छा होगा और मुझे विश्वास है कि आदर्णिय उप्राश्पति जी और आदर्णिय स्पीकर महोदय की नेतुत्म में उन चीजों की तरफ पूरी तरह निगरानी है और आपसे भी मैं कहूंगा कोई चीज ऐसे छोटी मुटी आपके ध्यान में आए तो जरूर आप ध्यान आकर्सित करना क्योंकि यह चीजे जब बनती हैं तो आवश्चक्ता गैनुसार बढलाव की भी जरूरत होती है देश ने नकारात्मक्ता को नकारा है मैं लगातार सत्र के प्रारंब में विपक्ष के साथ्यों के साथ हमारी हमारा वीचर भी मर्स होता है हमारी में टिम encourage करती है मिलकर के भी सब के सहीयोग के लिए हम हमेशा प्रार्षा करते हैं आग्रह करते हैं इस बार भी इस प्रकार की सारी प्रक्रियां कर ली गई हैं और आपके माध्यम से में सार्वजिनी गुर्प से हमेशा हमारे सभी सांसदों से आगर करता हूँ लोक्तमत्र के मंदीर जन आकांग्छाओं के लिए विक्सित भारत की नीवत को अधिक मजबुद बनाने के लिए बहुत महत्पुर्प मंच है मैं सभी मान्य सांसदों से आगर कर रहा हूँ कि वो जादा से जादा तयारी करके आएं सदन में जो भी फिल रखे जाए उस पर गहन चर्चा हो उत्तम से उत्तम सुझाव आएं और उन सुझावों के द्वारा क्योंकि जब एक सांसद सुझाव देता है तो जमीनी अनुभव का उसमें बहुत उत्तम तत्व होता है लेकिन अगर चर्चाई नहीं होती है तो देश उत्से मिस करता है उन चीजों को और इसलिए मैं फिर से अगर करता हूँ और अगर मैं बरतमान चुनाओं नतीजों के आधार पर कहूं तो जो विपक्ष में बैटे हुए साती है ये उनके लिए गोल्डन ऑपरजुनिटी है इस सत्र में पराजय का गुसा निकालने की योजना बनाने के बजाएं इस पराजय में से सीख करके पिछले नौ साल से चलाई गई नकारतमक्ता की प्रवत्ति को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारतमक्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरफ देखने का दृष्टिकौन बदलेगा उनके लिए नया द्वार खुल सकता है और वो विपश में हैं तो भी उनको ये कच्छे डवाई दे रहा हूँ कि आईए सकारात पो विशार ले करके आईए अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला लेकर काईए हर किसे का भवी सुजवन है निराज होने की जरूत नहीं है लेकिन किपा करके बहार के पराजे का गुशा सदन में मत उतारना हताशा निरासा होगी आपके साथियों को आपका दम दिखाने के लिए कुछन कुछ करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोगतंत्र के इस मंदीर को वो मंच मत मनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुभों के आधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिये विरोध के विरोध का तरीका छोड़िये देशित में सकारात्मक चीजों का साथ दिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो मुहमत बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं करबद्य प्रार्शना करता रहा हूँ कि सदन में सहयोग दीजिए आज मैं राजनितिक जश्रिकोन से भी कहना चाहता हूँ कि आपका भी भला इसमें है कि आप देश को सकारत्वक्ता का संदेश के आपकी छभी नफरत की और नकारत्वक्ता की बने वो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है लोग तंत्र में विपक्ष भी इतना ही महत्वपुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्थवान भी होना चाहिए और लोग तंत्र की भलाई के लिए मैं फिर से एक बार अपनी ये भावना को प्रगट करता हूँ पेंटी फोटी सेवन अब बेश विख्षिद होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता हूँ समाज के हर वर्ग में ये भाव प्रादा हुआ है कि बस आगे बढ़ना है इस भावना को हमारे सभी मान्य सांसत समद्र आदर करते हुए सदन को उस मजबूती से आगे बढ़ाएं यही मेरी उन्ते प्रार्तना है आप सब को भी साथियों मेरी बहुत बहुत शुब कामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद